सावन का महीना है शिव भक्तों की श्रद्धा और शिव की महिमा दोनों ही इस महीने में देखने को मिलती है। लाखों करोड़ों शिव भक्त इस महीने में कांवड़ यात्रा में शामिल होते हैं। हरिद्वार से गंगा का पवित्र जल लाया जाता है। इस बार उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने कांवड़ यात्रियों के लिए विशेष इंतजाम करने का दावा किया। ऐसे में प्रदेश के Shamli जिले से एक अनोखा मामला सामने आया है, जहां खुद पुलिस अधीक्षक एक कांवड़िए के पैर दबाते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो खुद Shamli पुलिस ने अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर किया है, जो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल आपको बता दें कि इन दिनों प्रदेश भर के कांवड़िए कांवड़ यात्रा पर जा रहे हैं। ऐसे में कांवड़ियों के लिए नए बने चिकित्सा शिविर का उद्घाटन करने के लिए Shamli के एसपी अजय कुमार जब अस्पताल पहुंचे तो उन्होंने एक कांवड़िए के पैर दबाना शुरू कर दिया। खुद एसपी द्वारा युवक को फुट मसाज देते देख आसपास खड़े लोग हैरान हो गए। जहां Shamli पुलिस ऑपरेशन लंगड़ा में एक्सपर्ट है, तो वहीं उनका ये रूप देख लोग हैरान थे। इस घटना का वीडियो शेयर करते हुए Shamli पुलिस ने अपने ट्वीट में लिखा, सुरक्षा के साथ साथ सेवा भी। ट्वीट में आगे लिखा गया है कि एसपी Shamli ajaykumarpandey द्वारा चिकित्सा शिविर का उद्घाटन किया गया तथा चिकित्सा शिविर में आए भक्तों की सेवा भी की गई। पुलिस प्रशासन का ये रूप आपको हैरान कर सकता है। एक अच्छे खासे पुलिस अधिकारी पैर की मसाज देते हुए परोपकार को परिभाषित कर रहे हैं। बता दें कि अधिकारी आईपीएस चयन से पहले कई अच्छे खासे पदों पर रह चुके हैं। इनको संस्कार से जोड़ना गलत ना होगा। तो फिलहाल इतना ही। ऐसी ही और रिपोर्ट्स को देखने के लिए बने रहिए First Byte के साथ।